पंडित जी, जब बात आती है किसी शहर की, तब उस शहर के मुखिया की भी बात आती है। अगर हम मुंबई की बात करते हैं तो मुंबई का मुखिया है मुंबई का महापौर सुनील प्रभु, जो है मुंबई के शिवसेना के है वो, और मुंबई के महापौर के तौर पर आज वो जिम्मा संभाल रहे हैं स्वर्गीय शिवसेना प्रमुख बाला साहब ठाकरे के आशीर्वाद से और उद्धव ठाकरे के मार्गदर्शन से वो अपना कामकाज कर रहे हैं। लेकिन पिछले दिनों में जब देखिए उनके बारे में भी कुछ विवाद सामने आए, साथ ही साथ शहर को भी एक संस्था ने गंदा कर दिया या गंदा कह दिया, तो मेरा ये आपसे पूछना है, क्या ये शहर की तारे गर्दिश में है या शहर के मुखिया के तारे गर्दिश में है?
देखिए, जब हम सुनील प्रभु की कुंडली की बात करते हैं तो एक ऐसा व्यक्ति जिसने अपने जीवन में बहुत ही परिश्रम किया, एक छोटी सी जगह से उठकर सबसे पहले गजानन कीर्तिकर जो हैं उनके वो असिस्टेंट बने, उसके बाद में उन्होंने अपनी हिम्मत दिखाकर कॉरपोरेशन में आए।
जी।
देखिए, दो बातें समझ लीजिए कि एक आदमी, जैसे अभी मैं बोल रहा था कि छोटी सी जगह से फ्रॉम नो वेयर से उठकर कहीं का कहीं पहुंच जाता है। सुनील प्रभु की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो एक ऐसा शख्स जिसने अपनी मेहनत से महापौर की पदवी को हासिल किया, अपनी मेहनत से आगे बढ़ा, अपने पूर्वजों का, अपने बड़ों का, अपने बड़े नेताओं की को साथ में लेकर आगे बढ़ा। अगर कोई गलती हुई भी तो हाथ और हाथ जोड़कर सिर झुकाकर सबसे माफी मांगी और आगे बढ़ते गए। अगर हम कुंडली का अध्ययन करते हैं, गुरु, शनि, बुध तीनों उनकी कुंडली में बहुत ही वर्गोत्तम बने हुए हैं, जिसके कारण इस बात में कोई दो राय नहीं कि सुनील प्रभु का आगे आकर भी भविष्य बहुत ही उज्जवल है। अगर सुनील प्रभु की कुंडली का और उद्धव साहब की कुंडली का अध्ययन करते हैं तो ये एक इतनी अच्छी कंपैटिबिलिटी बनती है जिसको 85% कंपैटिबिलिटी कहा जा सकता है। सुनील प्रभु माननीय उद्धव ठाकरे के साथ कदम से कदम मिलाकर इस प्रांत का और इस शहर का उदय करने वाले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। अभी आप देखिए, बेशक वो आमदारगी की सीट राजहंस से हार गए, मगर उसके बावजूद भी उनकी कुंडली के सितारे इतने अच्छे थे, गुरु इतना अच्छा है। सबसे बड़ी बात होती है कि जुपिटर उनका बहुत अच्छा है, जिसके कारण उनको बुजुर्गों का आशीर्वाद है, कुंडली में ग्रहों का आशीर्वाद है, और हारने के बावजूद भी वो हार कर भी जीते हैं, बिल्कुल हार कर भी जीते।
यानी वो हार कर भी जीते हैं, ऐसा वो बाजीगर है।